कोई भी विवाहित महिला को यह अधिकार नहीं है कि वह अपने सास ससुर की इच्छा के खिलाफ उनकी संपत्ति में रह सके या संपत्ति में हिस्सा ले सके। suprime court ने यह नई व्यवस्था की है कि यदि विवाहिता का अपने पति से कोई डिस्प्यूट चल रहा है या पति पत्नी अलग अलग रह रहे हैं तो पत्नी को यह कानून अधिकार नहीं देता कि वह शादी के बाद सास ससुर द्वारा बनाई गई संपत्ति में अगर रह रही थी, तब उसका यह अधिकार है कि वह शेयर होल्ड हाउस के नाते उस संपत्ति में कानून रहने की अधिकारिणी है। नमस्कार दोस्तों, मैं एडवोकेट अजय शर्मा आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल Law Awareness में। दोस्तों, अब तक ये माना जाता रहा है कि विवाहिता का यह अधिकार है कि वह अपने सास ससुर की संपत्ति में रहने और उसमें हक की मांग कर सकती है, लेकिन कानून के अनुसार यदि कोई भी मकान या संपत्ति जो सास ससुर ने अपनी खुद की कमाई से बनाई हो तो बहू ही नहीं बल्कि पुत्र भी उस संपत्ति में कोई भी हक प्राप्त करने का अधिकारी नहीं होगा। यहाँ तक कि यदि कोई विधवा बहू भी ये अधिकार नहीं रखेगी कि वह सास ससुर द्वारा बनाई गई संपत्ति में कोई हक की मांग कर सके। लेकिन यदि संपत्ति में विधवा के पति की आय भी लगी हो तो उस स्थिति में विधवा अपने मृतक पति की विधवा होने के नाते उस संपत्ति में हक की मांग कर सकती है। यदि विधवा स्त्री की आय का कोई भी स्रोत ना हो और पति की मृत्यु से पूर्व पति द्वारा घर में सहयोग किया जाता रहा हो तो विधवा स्त्री इस स्थिति में अपने ससुर से भरण पोषण की मांग तक कर सकती है। आए दिन डोमेस्टिक के केसेस में ये देखने में आता है कि परिवादिया या महिला इन केसेस के माध्यम से ये मांग करती है कि वह शादी के पश्चात जिस शेयर होल्ड हाउस में आकर के रही है, हालांकि चाहे वह संपत्ति सास ससुर के नाम ही हो, फिर भी वह उस संपत्ति में रहने का हक रखती है और उसमें बंटवारे का हक भी रखती है। लेकिन दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि वह महिला इस प्रकार की संपत्ति में केवल शेयर होल्ड हाउस होने के कारण हक लेने की अधिकारिणी नहीं हो, हो सकती, क्योंकि संपत्ति उसके पति के नाम से नहीं बल्कि सास ससुर के नाम से है। इस प्रकार की व्यवस्था suprime court द्वारा समय समय पर पारित न्याय निर्णयों के आधार पर दी गई है। देखने में यह भी आता है कि कई महिलाएं नाजायज रूप से सास ससुर की संपत्ति में कब्जा करके रहती हैं और महिला होने की दुहाई दे करके स्वयं को संरक्षण दिए जाने की मांग कानून से करती है। इस स्थिति में कानून की स्थिति बिल्कुल स्पष्ट है कि जो महिला किसी संपत्ति की अधिकारिणी या मालकिन नहीं हो और संपत्ति वृद्ध सास ससुर के नाम से हो तो मात्र महिला होने की आड़ से वह सास ससुर की संपत्ति में हिस्सा पाने या उनकी इच्छा के विरुद्ध उसमें रहने की अधिकारिणी नहीं होगी। यहाँ एक इंपॉर्टेंट बात समझनी जरूरी है कि इस स्थिति में वृद्ध सास ससुर अपनी संपत्ति का कब्जा अपनी बहू से खाली करवाने हेतु न केवल सिविल केस कर सकेंगे बल्कि senior citizen and welfare act के अंदर भी अपनी संपत्ति को खाली करवाने का अधिकार रखते हैं। Senior citizen and welfare act के संबंध में वृद्ध माता-पिता के अधिकारों एवं कानून के बारे में जल्दी ही आपके सामने एक वीडियो भी लेकर के आऊँगा।
कोई भी विवाहिता अपने पति से डिस्प्यूट होने की स्थिति में संपत्ति में रहने का अधिकार केवल अपनी पति की संपत्ति में से ही रखती है, इसके अलावा नहीं। पति का दायित्व है कि वह अपनी पत्नी को या अपने विवाहिता पत्नी और अपने बच्चों को डिस्प्यूट होने की स्थिति में भी उनके रहने की यानी रहवास की सुविधा को उपलब्ध करवाए। माननीय suprime court द्वारा S R Batra versus Taruna Batra के केस में यह स्पष्ट किया गया है कि कोई भी विवाहिता स्त्री सास ससुर की संपत्ति में ना तो रहने की अधिकारिणी हो सकती है, ना ही उस संपत्ति में अपने हक की भी मांग कर सकती है। यदि विवाहिता स्त्री और उसके पति के मध्य मतभेदों के चलते केस आपस में मान लीजिए कोर्ट में विचाराधीन है, तो विवाहिता महिला के पति के स्वामित्व की कोई भी संपत्ति यदि मौजूद ना हो तो वह घरेलू हिंसा अधिनियम के अंतर्गत रहवास की सुविधा के लिए पति के खिलाफ आदेश प्राप्त कर सकती सिर्फ, या जिस किराए के मकान में वह रह रही है उसका किराया अपने पति से प्राप्त कर सकती है। यदि कोई भी विधवा महिला के पति की किसी भी पुश्तैनी संपत्ति में कोई भी संपत्ति पति के हक की मौजूद है तो विधवा महिला व उसके बच्चे उसका हक तक मांग सकते हैं और संपत्ति के मालिकाना हक की भी वे अधिकारी अधिकारी होंगे। उस संपत्ति में महिला को पूरे पूरे अधिकार प्राप्त होंगे। इसी प्रकार से विधवा महिला के पति के नाम यदि कोई भी संपत्ति उसके रिश्तेदारों द्वारा वसीयत भी की गई थी और पति की मृत्यु भी हो गई है, उस स्थिति में वसीयत में उल्लेखित संपत्ति में विधवा व उसके बच्चों का पूरा पूरा हक होगा। उन लोगों को उस वसीयत में संपत्ति में वह सभी अधिकार प्राप्त होंगे जैसे कि पति के जीवित रहते हुए उस स्थिति में पति को प्राप्त होते। दोस्तों, आज के वीडियो में आपने जाना कि विवाहिता और विधवा महिलाओं के संपत्ति के संबंध में अधिकारों अधिकार क्या-क्या होते हैं। महिलाओं के संबंध में उनके पीहर व पैतृक संपत्ति में हक के संबंध में बहुत ही जल्दी एक वीडियो और आपके सामने लेकर के हाजिर होऊंगा। दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जनहित में शेयर करें। धन्यवाद।